Students, next question है हमारा verb. What is verb? Verb किसे कहते हैं? Verb is an action word. कि verb जो है वो एक action word है जिसमें हम कोई भी action करते हैं like eating, drinking, walking, playing, sleeping, weeping. कोई भी हम काम करते हैं तो उसके लिए जो हम action करते हैं तो उसको verb कहते हैं. कोई भी काम, जिस खाना, पीना, रोना, सोना, चलना, गाना, यह सारे action होते हैं तो इसको verb कहते हैं. अब next question है हमारा fill in the blanks with the given verbs on notebooks. कि हमने यह जो verb filling blanks है, इसको हमने नोट बुक पर write करना है, तो हम इसके लिए फिर इसकी filling blanks भी fill करेंगे. जैसे first हमारा, Ali is reading a book. अब Ali reading कर रहा है, वो कोई जो action कर रहा है, उसको verb कहते हैं. The children are playing in the ground. कि जो children है, वो ground में खेल रहे हैं. अब जो action कर रहे हैं, उसको play कर रहे हैं, तो यह action हुआ, तो इसको English में verb कहते हैं. Nida is sleeping on the bed. कि Nida जो action है, वो sleeping है, तो इसको verb कहते हैं. Rahila is writing an essay. जो एक ऐसे write का रही है, जो एक जो action है, उसको verb है. इस तरह मारी ये feeling blanks होंगे. और नीचे है, sort out the given verbs in appropriate columns on notebooks. कि यहां पे उन्होंने कुछ nouns दिये हुएं और कुछ verbs दिये हुएं. अब हमने इनको separate करना है. जैसे run, verb, girl, known, hawk, verb, dog, known, hat, known, cat, known, walk, verb. इस तरह हम सारा ये solve करेंगे. यहां पे हम knowns write करेंगे सारे, और यहां पे हम सारे verbs write करेंगे. नेक्स्ट है नीचे. यहां पे उन्होंने scene दिया हुआ है, यहां पे bus भी है, cars भी है, cycle, bicycle. अब हमने इसमें there is और there are का use करना है. जैसे इसमें आपने five sentences बनाने हैं, for example, there is a bus, there is a van, there are cars, there are motorcycles, there are cycles. इस तरह five sentences आपने notebook के उपर write करने हैं. तो हमारा यह page भी solve होगा. Students next है, हमारा topic है singular, plural. singular कहते हैं one thing को, और plural होते हैं ज्यादा. अगर हम singular के साथ हम सर लगा दें, एस लगा दें, तो वो हमारा plural बन जाते हैं. जैसे एन एपल, तो अब हमने इसके साथ सर लगाया, तो यह apples बन गया, ten apples. एन एग, one dozen eggs. आब बकिट, अब हमने इसके साथ सर लगाया, तो यह buckets बन गया. इसी तरह आगल, four girls. आजेबरा, three zebras. आखार, two cars. हम जब भी singular के साथ सर लगाएं, तो वो plural बन जाते हैं. इसी तरह हम यह वाला भी से करेंगे, सर लगाएंगे singular word के साथ, तो वो plural बनते जाएंगे. बर्ड, बर्ड, कुक, कुक, फार्मर, फार्मर, कोट, कोट, रिवर, रिवर्ड, तो यह इसी तरह हमारा सर लगाने से सिंगलर बने. अब हमने ए और स लगाएंगे, तो हमारे वो plural बनाएंगे, तो जिसके एंड पे ह आए वर्ड के, या ठ आए, या खस आए, या स, उसके साथ हम ए और सर लगाएंगे. सिंगूलर चीज़ के साथ, अगर एंड वाले वर्ड का, एंड वाले लैटर, अगर ह, हो, स, हो, खस हो, ठ, हो, तो उसके साथ हम ए और सर लगाते हैं. जैसे बुश, बुशिज, कॉच, कॉचिज, बुर्श, बुर्शिज, बॉक्स इसके इसके साथ भी बुशिज, मैच, मैचीज, इस तरह हम सिंगूलर प्रूरल भी, नोट बुक पे हम इसको भी राइट करेंगे